मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ पानी कैसे पिए तो इन्होंने का ऐसे करके पिए ये अच्छा नहीं है आपके लिए अच्छा नहीं आपको पानी हमेशा पीना है तो शरीर के नजदीक रखके ही पानी पिए हमारे भारत में मैं आपको एक बात ऐसी कहता हूँ जो थोड़ी सी हटकर है लेकिन आपको समझाने में मदद करें भारत में हजारों साल की जो सब्विता है गिलास नहीं है यह गिलास जो है ना विदेशी है गिलास भारत का नहीं है यह गिलास जो है ना यूरोप से आया और यूरोप में पुर्तगाल से आया यह पुर्तगाली जब हमारे देश में घुज गए तब से गिलास में हम फस गए गिलास अपना नहीं है लोटा है लोटा लोटा और गिलास का अंतराफ लोटा है और लोटा कभी भी एक रेखिय नहीं होता वो ऐसे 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 होता है तो बागवटी जी कहते हैं कि जो बरतन एक रेखी हैं उनका त्याज जिकरें वो है नहीं अच्छे काम के नहीं तो गिलास का पानी पीना अच्छा नहीं माना जाता तो लोटे का पानी पीना अच्छा माना जाता अब आप बोलेंगे जी क्या फरक है, फरक सीधा सा है, पानी के बारे में मैं बता चुका हूँ, पानी को जहां धारन किया जाए, वैसे गुण उसमें आते हैं, पानी अपने गुण कुछ नहीं है, जहां दे दो वो ही गुण हो जाते हैं, दही में मिला दो तो छाच में बन वो दही का गुण ले लेगा, पानी खतम हो गया, दूद में मिलाया तो दूद का गुण, तो लोटे में पानी जो रखा तो पात्र का गुण आएगा, लोटे का, अब लोटे का गुण क्या लोटा गोल है न, गोल है न, और आप थोड़ा गणित अगर समझते हैं और होता है, हर गोल चीज का, चूंकि सर्फेस एरिया कम है, इसलिए सर्फेस टेंशन कम है, इसको हिंदी में प्रश्ट तनाओ कहते हैं, हर गोल चीज का सर्फेस एरिया कम है, तो सर्फेस टेंशन कम है, और सर्फेस टेंशन कम है, तो जो पानी उसमें है, उसका भी सर्फेस ट तेंशन का पानी ही आपके लिए सबसे ज़्यादा उप्योगी है अगर सर्फिस टेंशन बढ़ा हुआ पानी आप पिएंगे तो बहुत तकलिफ करने वाला है सर्फिस टेंशन बढ़ी हुई कोई भी चीज आप खाएंगे तो तकलिफ करने वाली है क्योंकि उसमें शरीर को तकलिफ देने वाला एक्स्ट्रा प्रेशर आता है तो गिलास का पानी और लोटे के पानी में जमीन आसमान का अंतर इसी तरह से कुए का पानी कुए गोल है ना सबसे अच्छा यह सारे साधूसंत कुए का ही पानी पीते हैं आप जानते हैं ना मिले तो बिहार कर जाते हैं, जहां कुवा मिलेगा वहां पीएंगे। देखा है ना आपने सादू संतु, वो कुएं का पानी उनके लिए सरवश्रेश्ट है, क्योंकि कुवां गोल है, कुएं की सरकम्फरेंस कम है, और सर्फिस एरिया कम है, इसलिए सर्फिस टेंशन कम ह होने से क्या होता है, पानी का एक गुण, बहुत लंबे समय तक जीवी तरह, पानी का सबसे बड़ा गुण है, सफाई करना, अब आपके लिए वो गुण कैसे काम में आ रहा है, वो जरह देखिए, आपकी बड़ी आथ है, और छोटी आथ है, आप जानते हैं कि उसमें में इंब्रेन हैं, कचरा उसी में जाके फसता है, तो इसको निकाल निकाल के बाहर लाना पड़ता है, ये तबी सम्बभव है जब सर्फिस टेंशन कम बाला पानी आप पी रहें तो, अगर सर्फिस टेंशन बढ़ा हुआ पानी है, तो ये कचरा बाहर नहीं निकालेगा, मैं minute बाद रुई से पोचिए, तो रुई कालि हो गई, है ना, कैसे, अंदर का कच्रा और गंदगी बहार आया, कैसे बहार आया, वो दूद में बाहर लाया, अब दूद कैसे बाहर लाता है, दूद का surface tension सबी वस्तूऊंपे सबसे कम है, तो जैसे दूद आपने अपलाई किया दूद ने इस तवचा के सर्फिस टेंशन को कम कर दिया क्योंकि जो वस्तू का जो गुण है दूसरे पर लगाओ तो वैसा ही आएगा तो यहां दूद ने सर्फिस टेंशन कम किया तो तवचा थोड़ी सी खुल गई और तूचा खुली तो अंदर का कच्रा बाहर निकल गया यही क्रिया पानी करता है पेट में यही सेम आपने पेट में पानी डाला बड़ी आत और छोटी आत का surface tension इसने कम कर दिया तो बड़ी आत और छोटी आत थोड़ी खुल गई और खुली तो सारा कच्रा उसमें से बाहर आ गया और high surface tension का पानी पिये ज्यादा surface tension का तो आतें सिकुडेंगी क्योंकि तनाव बढ़ेगा तनाव बढ़ते समय चीज सिकुडती है तनाव कम होते समय चीज खुलती है तनाव बढ़ेगा तो सारा कच्रा आतों में अंदर बंद हो जाएगा अब यही आपको मूल व्याद, बवासीर, बगंदर सब करेगा इसलिए सर्फिस टेंशन, कम वाला ही पानी पीना लोटे का पानी सबसे अच्छा माना जाता है गोल कोई भी वस्तू आपके घर में है उसमें रखा हुआ पानी पीना सबसे अच्छा माना जाता है तो गोल कुए का पानी है तो बहुत अच्छा है गोल तालाब का पानी हो, तालाब भी गोल होते है ना तो गोल तालाब का पानी बहुत अच्छा, गोल कुए का पानी बहुत अच्छा, तालाब से छोटी एक पोखर होती है पोखर, अगर पोखर गोल है तो उसका पानी बहुत अच्छा, नदी के पानी की तुलना में हमेशा कुए का पानी अच्छा, क्योंकि नदी में गोल सर्फिस टेंशन वाला है और नदी से ज्यादा खराब समुद्र का और सबसे अच्छा पानी लोटे का लोटे जैसी कोई भी गोल चीज है तो अच्छा अब आप इसको प्रकरती में भी महसूस करेंगे बारिश का पानी गोल होके नीचे आता है मनें बूदें सब गोल है क्योंकि उनका सर्फिस टेंशन हमेशा कम है तो यह विशलेशन लंबा चला जाएगा लेकिन मैंने यहां जो आपको याद दिला दिया वो यह कि पानी पी रहे हैं तो गिलास में ना ज्यादा अच्छा है लोटे में पीएं तो लोटे भापस लाएं घर में लोटे निकल गए अब गिलास घुज गए और लोटे निकले ना तो कारीगरों की जिंदगी खतब हो गई जो लोटे बनाते थे कि खतम हो गए के नहीं कसेरे खतम हो गए गाउं-गाउं में कसेरा सब्समझते वो ठोक पीट के लोटा बनाने वाले आदमी को कसेरा कहते वो पीतल के लोटे बनाते थे कहांसे के लोटे बनाते थे सम मर गए विचारे हमारे Gilaas के चक्कर में तो बाग बट्टी जी को अगर मानना है तो लोटा लाएं गिलास थोड़े कम करें पानी लोटे का बहुत अच्छा दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंड्रोइट एप डाउनलोड करना ना भ करें देक बेड़ा तोस्तों पानी दोटित अजलोड शेड़ोगर खित करें और है यालोड़े पांच्छा अच्छा ना विला मानन आप पानी खित्रोदुशा विलागर यददी जी नी मत ना दोटे कमें दो सबस्तों से अधंदने करों विलाष बास